Welcome to piazworld. आज हम आपको Tiffins ke liye मूंगफली Chutney बना के बताएँगे बहुत ही आसान तरीके से। इसके लिए सबसे पहले एक आधी आधी चम्मच राई ज़ीरा लीजिए, एक आधी आधी चम्मच चना दाल उड़द दाल लीजिए, एक छः से आठ हरी मिर्च लीजिए और कड़ी पत्ता, छोटा सा प्याज कटा हुआ और लहसुन लीजिए। एक पैन में एक चम्मच ऑयल गरम करके इसमें राई ज़ीरा डाल दीजिए। उसके बाद कटे हुए प्याज, हरी मिर्च, कड़ी पत्ता और लहसुन डाल के फ्राई कर लीजिए। कॉमनली Tiffins में जैसे इडली, डोसा, उपमा, इसके साथ ये Chutney बहुत बढ़िया लगता है और जवारी रोटी के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए सब कुछ डाल के अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए। जैसे ही फ्राई होगा नेक्स्ट क्या करना है बता दूँगी। देखिए जैसे ही फ्राई हो जाएगा इसके अंदर थोड़ा सा इमली लीजिए और एक चम्मच या स्वाद अनुसार नमक लीजिए। इमली अगर आपको पसंद नहीं होता है तो एक टमाटर ले सकते हैं। तो अभी यहाँ पर एक कप हमने फ्राइड पीनट लिया है, मतलब मूंगफली लिया है जो ऑलरेडी फ्राइड है। तो स्टव बंद करके ठंडा करके मिक्सर में पेस्ट बना लीजिए। तो देखिए ये आपका मूंगफली का Chutney रेडी है, जो सभी नाश्तों में बहुत इस्तेमाल होगा। आसान है ना? तो चलिए ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए। Thank you.